हेलो फ्रेंड जैमा तदी फ्रेंड आज देखिए दो से तीन या चार साल के बच्चे को अराम से आ जाईए स्वाटर तो इसको गले से बनाना हमने स्टार्ट करा है और स्टेप पर स्टेप मैंने इसको बनाना बताया है जो डिजाइन हमने यहां पर फंदे बढ़ाने में ब रखाए तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं इसको स्टेप पर स्टेप आज फ्रेंड हम इस वाले कलर से स्वाटर बनाना सीखेंगे गले से स्टार्ट करेंगे इसको तो यह मैंने बर्दमान की नॉर्मल वाली उन ली है और इसको हम गले से बनाना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम फंदे डालना सीखेंगे, यह राउंड वाली नीडल लेली मैंने 10 नमबर, अब देखिए, अब हम फंदे डालना सीखेंगे, तो यह हम सिंगल धागे से डालेंगे, 61 फंदे डालेंगे, ऐसे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, तो यह मैं 61 डाल लेती हूं, अब देखिए, फ्रेंड, 61 फंदे डाल लिए, मैंने, अब हमने इन फंदों को यह वाली स्लाई भी उल्टी बनानी है, पूरी स्लाई, पहली स्लाई, तो सभी फंदों को हम उल्टा बना देंगे, तो यह स्लाई में उल्टी बना लेती हूं, फिर अगली दिखाते हूं, अब देखिए, अब दूसरी स्लाई है, यह भी हम पूरी उल्टी बनाएंगे, यह हम सीधी साइड पे आगे, यह दिखे, तो यह पूरी स्लाई हम उल्टी बना लेंगे, इसके बाद एक स्लाई फिर अगली हम पूरी उल्टी बनाएंगे, उसके बाद दिखाती हूं, कैसे इसको बनाएंगे, गले को, तो यह दो स्लाई हमें बना लेती हूं, यह वाली भी अगली भी, अब यह देखे, फ्रेंट, पूरी एक धारी हमारी बन गई, अब देखे, अब इस वाली धारी पे 5 फंडे हम बढाएंगे, इसमें, 5 फिर अगली में, 5 पिर अगली में, तो इस तरीके से, 81 फंदे हम टोटल करेंगे तो पहले ये जो 7 फंदे हैं बटन पटी के इनको बना लेंगे पांच छे साथ अब इससे आगे हम कहीं भी बढ़ा सकते हैं तो 61 फंदे हैं हमारे पास है अब होगे 62 जैसे भी आपको फंदे बढ़ाने आते हैं वैसे आप बढ़ा सकते हैं एक फंदा बढ़ गया हमारा पांच पांच फंदे बढ़ाएंगे हम दो तीन ऐसे गला बनाने से गले की से बहुत ही सुंदर आती है न जूलता भी नहीं है गला ज्यादा खुला भी नहीं बनता तीन फंदे बढ़ाएंगे हमारे चार पांच उल्टी स्लाई फिर में पूर्य उल्टी बना लेती हूं उसके बाद फिर अगली स्लाई में हम फिर से फंदे बढ़ाएंगे और लास्ट वाली फिर फिर दिखाते हूं मैं आपको तीन फिर उल्टी स्लाई में बना लेती हूं पहले अब दोबारा देख लीजे फ्रेंड कैसे फंदे बढ़ाएंगे पहले साथ फंदे थो हम बना लेंगे चार पांच छे साथ इसके आगे आप कहीं भी फंदे बढ़ा सकते हो तो देखिए एक फंदाए बढ़ाया तो इस तरीके से हम चार बार चारों धारियों में हम फंदे बढ़ाएंगे पांच पांच उसके बाद फिर मैं आ दिखाते हूं आपको फिर हम फंदे डिवाइड करेंगे तो यह मैं बना रहते हूं उल्टी स्लाई यहां पर तो यहां पर बटन होल बनाना बताते हूं अब देखिए उल्टी स्लाई पर हम यह साथ फंदे हमने छोड़ दिये तो तीन फंदे हम बनाएंगे बटन पर्टी के उल्टी स्लाई पर फिर जाली बनाई दो का एक पर दिया ऐसे हमारे बटन होल बन गया तीन धारियों के बाद अब चौती धारी देखिए इसमें भी हमने पांच फंदे बढ़ाने हैं जाली ऐसे बनाएंगे तो यहां पर होल बन जाएगा बटन होल अब जैसे हम फंदे बढ़ा रहे हैं वैसे हम इसमें बढ़ा लेंगे एक इसलाई में एक अगली में फिर यहां पर एक दो तीन चार टोटल पांच धारियां हो जाएंगी तो पांच धारियां बनाने के बाद फिर दिखाती हूं टोटल फंदे हमारे एटी बन हो जाएंगे अब देखे फंदे डिवाइड कर लिए मैंने एटी बन फंदे थे हमारे टोटल तो देखे एक दो तीन चार पांच छे तीन तीन चे और साथ हमारे पटन पट्टी के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ हमारे फंट पांच के लिए और इस पे हम डिजाइन बन बाजू के लिए फिर इस पर हम डिजाइन बनाएंगे 25 पंदे हमारे बैक पार्ट के लिए फिर 10 फिर 9 फिर 7 तो देखिए अब कैसे हम इसमें डिजाइन बनाएंगे तो यह वाली जो सलाई हम बनाएंगे यह पूरी हम एक सीधी और एक उल्टी बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अब धागा पीछे करके इन फंदों को सीधा बना देंगे और जहां पे मार्कर लगा हो उसको वैसे ही सिफ्ट कर देंगे दूसरी जगा पे इस वाली सलाई की तरफ उनके अगली सीधी पे हम डिजाइन बनाएंगे तो इसको हम ऐसे ही यहां पे लेएंगे तो यह दो सलाईया मैं बना लेते हूं एक ए सीधी और अगली उड़ी फिर मैं आपको डिजाइन डालना बताती हूं आप यहां से भी डिजाइन डाल सकते हो पर वो दिखेगा ने फिर अब देखे फ्रेंड पूरी सलाईय लगा ली मैंने दो अब देखे साथ फंदों को हम पहले उल्टा बनाएंगे धागा आगे करके दो तीन चार पांच छे साथ अब धागा पीछे करेंगे और इन दो फंदों पर हम डिजाइन बनाएंगे तो एक दो दो फंदे नीचे से दो के चार बनाएंगे हम एक फंदा ऐसे निकाला फिर दो फंदे हमने सीधे बनाए फिर एक दो यहां से एक फंदा फिर निकाला इनको थोड़ा लूज रखेंगे हम फिर धागा आगे करेंगे दो तीन पांच पांच फंदे हम बीच में उल्टे बनाएंगे तीन फंदे सोरी हम उल्टे बनाएंगे पांच नि बनाएंगे तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए अब फिर हम धागा पीछे करेंगे इन दो फंदों पे हम फिर वैसे ही नीचे से फंदा निकाला दो फंदे सीधे बनाए फिर नेचे से फंदा निकाला ऐसे अब इसके बाद देखिए एक दो फंदे हमने सीधे बनाए अब इन दो फंदों पे हम फंदे बढ़ाएंगे ए फ्रंट पार्ट और ए वाला फ्रंट पार्ट सिर्फ यहीं पे हम मेरे डिजाइन बनाएंगे या तो आप जाली बना लीजिए अगर जाली बनानी है आपने जाली ने बनानी है तो इस तरीके से अफंदा बढा लीजिए अब इन दो फंदों पे मैं यही डिजाइन डालूंगे तो ऐसे फिर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे एक अब यह हटा देंगे हम दो फिर दूसरे नंबर से एक लूप ऐसे निकालेंगे और एक फंदा यहां पर बढ़ाएंगे और अगले सभी फंदों को सीधा बना देंगे कि नौ फंदे हमने बना लिए अब इन दो फंदों पर हमने फिर से एक एक फंदा पहले बढ़ाना है और एक दो दूसरे नंबर से ऐसे एक धागा निकालना है और इन दो फंदों को सीधा बना देना है और फिर एक दो यहां से ऐसे निकालेंगे और एक फंदा यहां पर बढ़ा देंगे एक दो तीन चार पांच छे एक पार्ट है हमारा साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, तंदरा, सोला, सत्रा, अधारा, उननेस, बीस, एककिस, बाईस, तेस, तेस पंदे बनाएं अब एक फंदा हम यहां बढ़ाएंगे और यहां बीच में से ऐसे एक लूप निकालेंगे दो फंदे फिर सीधे बनाएंगे एक, दो, एक, दो जबा नीचे से दो के हमने चार बनाएं फंदे और चार सलाईओं में डिजाइन कंप्लीट होगा तो हमारी पहली सलाई है यह और फिर पिन के दोनों साइड हमारे एक फंदा है तो पहले हम एक फंदा बढ़ा लेते हैं फिर सेकेंड नंबर से एक लूप निकालेंगे और इन दो फंदों को फिर सीधा बना देंगे तो फिर एक लूप निकाली अगर आप जाली बनाना चाहते हैं तो जाली भी बना सकते हैं इस दो फंदे बनाएं तो दिखिए तीन तीनी चे और एक लूप निकाली फिर धागा आगे करर दो फंदे थीन फंदे और थीन को फिर बनाया पहलें, दो के हम चार बना देंगे, फिर धागा आगे, और ये साथ फंदे फिर ओल्टे, अब ओल्टी स्लाई पे, जो लूप हमने निकाल रखी है, वो हम स्लिप करेंगे, ये साथ, ये लूप हम स्लिप करेंगे, और ये हम उल्टे बनाएंगे, ये लूप हम स्लिप करेंगे, तो इस तरीके से उल्टी स्लाई बना लेते हैं, अब फिर से देखिए, कैसे हम फंदे बढ़ाएंगे, तो ये हम बारा बारा धारियां बनाएंगे, फिर हम जाले बनाएंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, अब धागा पीछे करेंगे, देखिए, ये लूप वाला, और एक, इनको थोड़ा हम ऐसे लूज करेंगे, चारों फंदों को, और ऐसे बैक पार्ट से, एक साइड से, इन चार का हमने दो बना दिये, ऐसे, धागा आगे करा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, अब फिर से देखिए, एक, दो, तीन, चार को, बैक पार्ट से बनाया, फिर, फ्रंट पार्ट से बनाया, तो, दो के, दो फंदे होगे, यहां पर, अब देखिए, एक, दो, और एक, तीन, तीन फंदे होगे, यहां पर एक फंदा हम फिर बढ़ाएंगे, और इन चारों को, फिर से वैसे ही, बना देंगे, पहले बैक साइड से, फिर, फ्रंट साइड से, पिर एक फंदा बढ़ाएंगे तो यहां पर दो के दो होगे अगली बार इन दो पर फिर हम ऐसा ही डिजाइन बनाएंगे एक बार फिर दिखा देती हूं मैं आपको आगे वाला इसके बाद उल्टी स्लाइब फिर पूरी उल्टी बनेगी इसको भी पहले हम बना लेंगे इसके बाद फिर फंदा बढ़ाएंगे बैक साइड से बनाया फिर फ्रांट साइड से बढ़ाया बनाया और फिर एक फंदा बढ़ाया यहां पर हमने हमेशा एक एक फंदा दोनों साइड बढ़ाते जाना है तो ऐसे ही यहां पर बनाते जाएगे यह डिजाइन यह तीसरी स्लाइए चौथी पूरी उल्टी बनेगी इन ही चार चार स्लाइएंगों को हम रिपीट करते जाएंगे तो यहां पर हमारे ऐसे डिजाइन बनता जाएगा तो मैं फंदे भी बढ़ा लेती हूँ और यहां पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच धारियां बने बारा धारियां बनाएंगे फिर बटन होल बनाएंगे तो यह बना लेती हूँ फिर दिखाते हूँ आपको आगे यहां पर ध्यान रखना है हमने जो हमारे दो फंदे हैं के दोनों साइड हमने हमेशा एक-एक फंदा बनाते जाना है और जब हम डिजाइन बनाएंगे हाथ चार सलाईयों के बाद तो इन दो का हम चार बनाएंगे यहां पर जो हमने लूप नीचे से निकाली है बस ऐसे ही हम बनाते जाएगे और यह बनता जाएगा फिर आगे दिखाते हूँ मैं कैसे हम इसको डिवाइड करेंगे फ्रंट पार्ट बाजू और वैक पार्ट और यह मैंने कितने डिजाइन बनाए ओभी मैं दिखाऊंगे आपको फ्रेंड देखे यहां तक मेरे फंदे कंप्लीट होगे हैं और डिजाइन भी कंप्लीट होगे हैं दस डिजाइन बनाएं मैंने यह दस डिजाइन और दस डिजाइन बनाने के बाद अब हम यह देखे दोनों फ्रंट पार्ट पे हमने दो दो डिजाइन बनाए हैं और फिर जहां से हमने फंदे बढ़ा हैं वहां वहां भी हमने यह डिजाइन बनाए है तो अब इसके बाद हम फंदे डिवाइड करेंगे तो देखिए जो फ्रंट पार्ट के हैं वह हम इस राउंड वाले निडल में रखेंगे और जो बाजू वाले फंदे हैं उनको हम डिवाइड करेंगे तो देखिए फ्रंट पार्ट के लिए हम 40 फंदे रखेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, धागा पीछे और वही डिजाइन हम यहां से रपीट करेंगे कर दो, यहाँ दो जीग, यहाँ, मैं लिए ek लेसीैfish ब conscious packing गया है मैं जीग एलखा ब़ुणा की सहाँ झाइन हो तश्या हम गागा इह रहते हो 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, अब यहां पर हमने कोई डिजाइन नी बनाना है अब इसके बाद आगे वाले जो फंदे हैं यहां से लेके और यह जो दो डिजाइन के हैं एक हम इस साइड को लेंगे एक इस साइड को तो यह सारे फंदे यहां तक मैं इस लाई पर उतारूंगी चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, तोला, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, यहां, अटारी, 48, पंदे हमने इस वाली सलाई पर उतार लिये अब हमने फिर से राउंड वाली नीडल में बैग पाटके यहां से लेके अधिन से लेके राउंड रूंड आचारे हो, अटारी पार निगे पर पार आपिद्द आइए के अब आओंगि आपी और प्कार के इक फंद इस साइड को एक इस साइड को आप ए वाले फंद हम इस वाली इसलाई में जो राउंड वाली निजल ऊसे उतारेंगे अब देखिए फ्रेंड सिक्स्टीफ फंद वैने इस वाली सलाई पे उतार लिए अब हम बाजू वाले फिर से 48 इसमें उतार लेंगे और फिर फ्रंट पार्ट में राउंड वाली पे तो ये बैक पार्ट वाले ये उतार लिए मैंने राउंड वाली पे अब हम बाजू के फंदे इसमें उतार लेंगे 48 और फिर 40 पंदे हम फ्रंट पार्ट के राउंड वाली नीडल पे तो मैं उतार ले इस वाले फंदे में उल्टे इस पर उतार लेती हूं इसके बाद फिर बाजू बनाना बताते हूं आपको सबसे पहले हम दोनों बाजू बनाएंगे फिर हम बैक और फ्रंट पार्ट बनाएंगे अब फ्रंट हम बाजू मेर डिजाइंगे यही डिजाइन तो इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें पांच-पांच के मल्टिपल से फंदे लेंगे और तीन फंदे हम एक्स्ट्रा लेंगे तो चलिए देखे कैसे बनाएंगे पहले तीन फंदे हम अब इन दो फंदों पे हम डिजाइन बनाएंगे यहां से फर्स्ट सेकेंड नमबर से ऐसे एक लूप निकालेंगे इन दो फंदों के हम चार फंदे बनाएंगे फिर एक दो दूसरी जगा से एक लूप फिर निकालेंगे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे दो तीन धागा पीछे एक दो यहाँ से एक लूप फिर निकालेंगे थोड़ी सी लूज रखेंगे दो फंदे फिर सीधे सेकेंड नमबर से एक लूप और निकालेंगे अब तीन फंदे फिर उल्टे धागा पीछे एक लूप निकाली दो फंदे सीधे सेकेंड नमबर से एक लूप निकाली धागा आगे करा तीन फंदे उल्टे पूरी श्लाई हम ऐसे ही बना देंगे फिर लास्ट में दिखाते हूं, अब लास्ट में देख लीजे फ्रेंट, दो फंदे फिर हमने सीधे बनाए, एक नीचे से लुप निकाली, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एजेस्टिच हम सीधा बनाएंगे, अब उल्टी उल्टे एक स्लिप करा, तीन फंदे फिर उल्टे एक स्लिप करा, दो फंदे उल्टे स्लिप करा, पूरी स्लाई इसको ऐसे ही बना देंगे, फिर मैं तीसरी स्लाई दिखाते हूं आपको, अब तीसरी स्लाई देखिए, पहला फंदा स्लिप करा, दो उल्टे बनाएंगे, एक दो अब धागा पीछे करेंगे यह जो हमने दो फंदे के चार फंदे बनाए इनको थोड़ा लूज करेंगे और पीछे वाली साइड से एक फंदा ऐसे बनाएंगे एक आगे वाली साइड से बनाएंगे तो हमें दो के दो मिल गए अब तीन फंदे फिर उल्टे धागा पीछे करा इनको थोड़ा ऐसे लूज करेंगे पहले एक बार पीछे से बनाएंगे एक बार ऐसे आगे से फिर धागा आगे तीन फंदे फिर उल्टे चार सलाईओं का इडिजाइन हैं तीसरी सलाई यह और चौथी सलाई फिर पूरी उल्टे जाएगे इसके तो यह पूरी स्लाई में बना लेते हूं फिर आपको अगली स्लाई दिखाती हूं और इसके बाद फिर एक बार फिर डिजाइन को कैसे हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे ओवी में दिखाऊंगे आपको अब चौती स्लाई की पूरी उल्टी बनेगी तो सभी फंदों को हम उल्टा बना देंगे इसके बाद फिर अगली स्लाई में आपको फिर से दिखाऊंगी कैसे हम बनाएंगे चारी स्लाईयों को डिजाइन है इनी चार स्लाईयों को हमने बार बार पीट करते जाना है रेक वर में आपको दिखा देते हूं कैसे हम बनाएंगे इसको दोबारा से तो ए पूरी स्लाईय में बना लेते हूं अब देखिए द्वारा से हमने पहली स्लाईय बनाने है पहला फंद हमने स्लिप करा और दो फंदे हमने उल्टे बनाए हम धागा पीछे करके एक दो फिर से हमने दो धागे नीचे से एक लूप निकालने हैं दो फंदे सीधे बनाएंगे देखिए एक दो एक लूप यहां से फिर निकाली इहीं चार-चार स्लाइओं को हमने रिपीट करते जाना है तो यह डिजाइन हमारा ऐसे बनता जाएगा आप इसको दूर दूर मैंने तीन का गैप दिया है आप पांच साथ ऐसे गैप देखिए भी इसको बना सकते हैं इसके ऐसे एक बना डिजाइन फिर दो पांच डिजाइन बनाने के बाद फिर मैं फंदे दोनों साइट से कम करूँगी सिर्फ थर्टी एट फंदे ही बॉर्डर में छोड़ेंगे हम और बाकी फंदों को हम कम करते जाएंगे जैसे पहले पांच डिजाइन तो हम ऐसे ही बनाएंगे जितने भी हमारे पास फंदे हैं उनिका इसके बाद फिर दोनों साइट से एक एक फंदा हम कम करते जाएंगे हर तीसरी चौथी चलाएंगे तो मैं यह बना लेते हूं फिर दिखाते हूं आपको आगे सेम ऐसा ही डिजाइन बनके आए गाए यह देखिए अब देखिए फ्रैंड दोनों बाज़ों बना ली मैंने इसकी यह देखिए 15-15 डिजाइन बनाये हैं दोनों बाज़ों पर अब हम यह बैक पार्ट और फ्रांट पार्ट बनाना सीखेंगे तो यही डिजाइन हम बनाएंगे तो देखिए मैं डिजाइन अरजेस्ट करना बता देती हो आपको अब को इसी कीप साथ फंदे पहले हम बटन पट्ती के बनाएंगी कोर्य के बि तリकी में चारां पांच छे साथ यहां पे पहले ले बटन फोल बनाएंगे मैं में तो देखिए 13 5KS सूार 5KS 11-12 यहां पर पहले हमने बटन होल बनाना था तो मैं यह निकाल लेती हूं अब यह भी हमें निकालने पड़ेंगे देन बंदे अब देखें यहां पर बटन होल बना रहेंगे जाली बनाई दो का एक करा आप अब फिर से इन साथ फंदों को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे दो तेन चाथ पांच शे साथ धागा पीछे अब जो हमारा डिजाइन चल रहा है इस वाली स्लाई में हम यही डिजाइन बनाएंगे अगली बाली पे फिर हम पूरा डिजाइन अर्जेस्ट करेंगे तो यह मैंने बता दिया आपको और पूरी स्लाई में ऐसे ही बना लेती हूं सिर्फ दो ही डिजाइन हमने दोनों साइड बनाने हैं और फिर उल्टी स्लाई पूरी उल्टी बनाएंगे आगे तक दिखा देते हूं थोड़ा सा इन फंदो को हम ऐसे ही सभी को बना देंगे तो यह पूरी स्लाई में सीधी और अगली पूरी उल्टी बना के फिर अगली सीधी स्लाई पे आपको पूरे पे डिजाइन डालना बताती हूं सभी फंदों को ऐसे हूंने सीधा बना लेना है यहां से भी अब देखिए दुबारा से दो डिजाइन तो हमारे वैसे ही बनेंगे साथ यहां तक तो सेमी बनेगा जैसे हम बनाते आ रहे हैं कुले ली वैह बनाते की बने आ दिजिक कार्णख दिए बनाते इंगे की अब तीन फंदे उल्टे थागा पीछे फिर से से के नंबर से एक लूप निकालेंगे दो फंदे सीधे फिर से से के नंबर से लूप निकालेंगे फिर तेन फंदे उल्टे लास तक ऐसे ही बनाते जाना अबने बुरे के पूरे फंदे हैं ये जितने हमें चाहिए 151 दो तीन दागा पीछे से के नंबर से एक लूप निकालेंगे दो फंदे उनाए फिर से एक फंदा निचे से निकाला तीन फंदे उल्टे धागा पीछे यहां से फंदा निकाला दो फंदे ची थे तीन फंदे उल्टे तो ऐसे ही मैं पूरा बना रहेती हूं बैक पार्ट भी फिर मैं आगे दिखाते हूं आपको लास्ट में अब देखें यहां लास्ट में पहुंच गए हम तो फिर से यहां से एक लूप निकाली दो फंदे सीधे एक लूप निकाली और तीन फंदे उल्टे अब और यह दो डिजाइन हम वैसे ही आगे के बना देंगे एक दो एक लूप निकाली तीन फंदे फिर उल्टे दागा पीछे यहां से एक लूप निकाली दो फंदे सीधे साथ फंदे उल्टे अब डिजाइन मैंने पहले आपको बता रखा है अब आगे हमने कैसे बनाना है तो बाजू पे हमने 15 डिजाइन बना है यहां मैं 18 डिजाइन बनाओंगी ऐसे ही नीचे को सभी फंदों का अब तो यह मैं बना लेते हूं फिलास्ट मैं आपको देखिए फ्रेंड पूरा मैंने कम्प्लीट कर लिया है यह जो टोटल डिजाइन बनाएं 28 डिजाइन यहां से लेके यहां तक 28 डिजाइन है और बारा स्लाइयों का यह मैंने बॉर्डर बनाए एक फंदा सीधा एक उल्टा जैसे हमने बाजू पे बनाए एक फंदा कर दिया है तो यह देखिए इस तरीके से यह बनके आई यह बहुती सुन्दर स्वाटर अब मैं आपको यह बाजू सिलना बताते हूंगा एक तो इस तरीके से आप इसको उल्टा कर लीजिए उल्टा करने के बाद यह जो हमारा धागा यहां पे बचा हुआ है इसी से हम इसको सिल देंगे जब हम फंदे डालते हैं तो हमारे पास थोड़ा सा धागा बच्ची जाता है तो देखिए अब कैसे सिलेंगे हम इसको इस तरीके से दोनों को मिलाएंगे और यहां पे दो तीन बार अच्छे से इसको जोइंट कर देंगे अब ऐसे मिला देंगे इस तरीके से हम उपर तक ऐसे ही सिलते जाएंगे इसको इसलिए हमारा बिल्कुल भी टांका नहीं देखता है ऐसे सिलने से यहां तक यहां तक सिल लेती हूं फिर यह वाला पार्ट आपको शिल के बताती हूं अब यह देखे फ्रेंट यहां तक सिलिया मैंने अब इसके बाद हम ऐसे खोलेंगे इसको और इस तरह के सिलेंगे अब दोनों साइट से एक पंदा लेंगे एक इस साइट से एक इस साइट से और इसको ज्यादा टाइट नहीं हम से लेंगे यहां से एक अब यहां पे हम इसको पक्का करेंगे तो दो बार सुई पैसे धागा गुमाएंगे और इसको खीच लेंगे और यहां से अब हम धागा काट लेंगे अब फिर मैं आपको सीधा करके दिखाते हूं तो यह देखें यहां पे बिल्कुल भी हमारा यह देखें बिल्कुल हमारी बाजु भी देखें इस तरीके से यह सिल के आई है और यहां पे बिल्कुल भी टांके ने दिख रहे हैं तो इस तरीके से आप दूसरी साइड भी सिल लेजिए यह देखें ऐसे और फिर बटन लगाके यह हमारी स्वाटर फिर कंप्लेट हो जाएगी छे बटन लगेंगे इसमें तो एक बार फ्रेंड जुरू ट्राई किजिएगा अपनी बेवी के लिए बेवी गर्ल के लिए तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक यू